नमस्कार दोस्तों, द लर्नर पॉइंट में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, ये वीडियो उन सभी अभ्यर्थियों के लिए है जो रीट 2021 की जो भर्ती होनी है उसकी दौड़ में शामिल है। उन सबको दोस्तों क्या क्या दस्तावेज है वो तैयार करवाने हैं, वो पूरी प्रक्रिया मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे डॉक्यूमेंट ऐसे होते हैं जो निश्चित समय के ऊपर तैयार नहीं हो पाते हैं, तो उनके लिए दोस्तों प्रोसेस पहले करनी पड़ती है। तो एक एक डॉक्यूमेंट आपको बता देता हूँ, उस समय आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे। तो चलिए पहले दोस्तों मैं सारे डॉक्यूमेंट आपको बता देता हूँ एक एक, उसके बाद दोस्तों आपको स्क्रीनशॉट लेने के लिए मैं बता दूंगा। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो आपको पहला डॉक्यूमेंट तो यही है कि आपने रीट 2021 का जो फॉर्म लगाया था वो फॉर्म आपके पास होना चाहिए। एक फॉर्म पहले लगा था, एक बाद में लगा था, तो आप दोनों ही रख लेना दोस्तों। बाकी जो दोबारा फॉर्म लगा था उस फॉर्म की आवश्यकता पड़ेगी, तो रीट का फॉर्म आप अपने पास रखना। फिर देखिए दोस्तों, दूसरा डॉक्यूमेंट क्या चाहिए होगा आपको, चाहे बीएसटीसी हो चाहे आप बीएड हो। दूसरा डॉक्यूमेंट देखिए दोस्तों, आपने रीट का जो पेपर दिया उसके लिए जो एडमिट कार्ड जारी हुआ था, तो प्रवेश पत्र है वो आप अपने पास रखना। ये चाहिए होगा दोस्तों जब आपकी ज्वाइनिंग होगी वेरिफिकेशन के टाइम। तीसरा देखिए दोस्तों, दसवीं क्लास की जो मार्कशीट है आपकी, वो आपको ज़रूरत पड़ेगी मार्कशीट की। मार्कशीट के साथ दोस्तों एक प्रमाण पत्र और आता था, अब भी आता है प्रमाण पत्र, ठीक है, छोटा सा होता है, वो भी आपके पास होना चाहिए, ज़रूरी है दोस्तों ये चीज़ें। तो प्रमाण पत्र भी आप अपने पास रखना। फिर देखिए दोस्तों, चौथा, बारहवीं क्लास की मार्कशीट प्लस दोस्तों प्रमाण पत्र। इसके बाद देखिए दोस्तों, जो बीएसटीसी वाले हैं उन बच्चों को बीएसटीसी की मार्कशीट प्लस बीएसटीसी का डिप्लोमा, डिप्लोमा अलग आता है दोस्तों, जिसे अपन डिग्री बोल सकते हैं। एक तो मार्कशीट बीएसटीसी की प्लस जो डिप्लोमा है मार्क्स बीएसटीसी का, वो डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए। डिप्लोमा का मतलब दोस्तों मैं यूँ बोल दूँ डिग्री, तो एक ही बात है। यूँ मान लीजिए बीएसटीसी की डिग्री, बहुत तो के चक्कर पड़ेगा ये डिप्लोमा क्या है। तो बीएसटीसी की मार्कशीट और आपका डिप्लोमा। अब आगे देखिए दोस्तों, जो बीएड वाले हैं उनको अगला सर्टिफिकेट चाहिए होगा दोस्तों, स्नातक की मार्कशीट तीनों वर्ष की, क्योंकि वहाँ चेक होगी।
तीनों साल की, चाहे बीएससी हो चाहे आप बीए हो। यदि आपकी एडिशनल है तो एडिशनल वाली मार्कशीट भी। फिर देखिए दोस्तों, जो स्नातक की डिग्री है वो आपके पास होनी चाहिए। डिग्री ज़रूरी है दोस्तों। प्रोविजनल सर्टिफिकेट भी काम करेगा, लेकिन आप डिग्री अवश्य ले लें, जिस कॉलेज से किए वहाँ से डिग्री ले आओ, ठीक है, क्योंकि बाद में आपको डिग्री है वो देनी तो पड़ेगी। इसके बाद देखिए दोस्तों, बीएड, बीएड की मार्कशीट प्लस दोस्तों बीएड की डिग्री, ये चाहिए होगी आपको, बीएड की मार्कशीट और बीएड की डिग्री। अब देखिए दोस्तों, अन्य आपके पास कोई डिग्री है यदि आप ऐड करवाना चाहते हो तो बाद में भी हो जाती है, यदि है तो आप ले जाना। जैसे एमए है आपकी तो एमए की मार्कशीट प्लस एमए की डिग्री, जो जो आगे आपने उच्चतर शिक्षा प्राप्त की है वो सारी ले जा सकते हैं। बाकी बीएड तक मैंने आपको बता दी। फिर देखिए दोस्तों, अगला जाति प्रमाण पत्र। अब ये जाति प्रमाण पत्र दोस्तों छः माह से पुराना नहीं होना चाहिए, तो पुराना बना हुआ है तो बनवा लेना जाति प्रमाण पत्र। ईडब्ल्यूएस वाले स्टूडेंट है उनके लिए ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट, तो ये आप चीज़ है वो तैयार करवा लेना। फिर देखिए दोस्तों, मूल निवास आपका। अब देखिए दोस्तों, मूल निवास की यदि बात करूं तो पहले बनता था एक मूल निवास ऑफलाइन, वो नहीं चलेगा दोस्तों, ऑनलाइन बनने लग गया मूल निवास। तो आपके पास मूल निवास ऑनलाइन वाला होना चाहिए, तो ऑनलाइन आप मूल निवास यदि नहीं है तो बनवा लेना। फिर देखिए दोस्तों, आपको ज़रूरत पड़ेगी चरित्र प्रमाण पत्र की। अब ये चरित्र प्रमाण पत्र कहाँ पर बनेगा? तो चरित्र प्रमाण पत्र दोस्तों आपने अंतिम जहाँ से रेगुलर पढ़ाई की है, चाहे तो बीएड कॉलेज हो चाहे एमए कॉलेज हो, जहाँ से अंतिम वर्ष आपने रेगुलर पढ़ाई की है वहाँ से दोस्तों आपको चरित्र प्रमाण पत्र लाना होगा और चरित्र प्रमाण पत्र की कई प्रति अपने पास रख लेना, ठीक है। फिर देखिए दोस्तों, आपको अगला सर्टिफिकेट क्या चाहिएगा, पुलिस वेरिफिकेशन। अब ये पुलिस वेरिफिकेशन है, ये दोस्तों आप पहले ही करवा लेना चाहिए वेरिफिकेशन, क्योंकि ये छः माह तक का वैध होता है, छः माह तक चलता है <clears throat> तो ये पहले ही चेक करवा लेना, कोई लफड़ा लफड़ा है तो चेक हो जाएगा। तो ये पुलिस वेरिफिकेशन पहले ही करवा लेना आप, छः माह तक ये वैध होता है पुलिस वेरिफिकेशन। फिर देखिए दोस्तों, एक चाहिएगा आपको मेडिकल सर्टिफिकेट।
सर्टिफिकेट। अगला डॉक्यूमेंट दोस्तों <clears throat> आपको चाहेगा विवाह, विवाहित हो तो आपको विवाह प्रमाण पत्र, यदि आप विवाहित नहीं हो तो अविवाहित प्रमाण पत्र, ये दोनों ही जरूरत पड़ने लग गई दोस्तों अब अविवाहित प्रमाण पत्र। अब दोस्तों बाद में संतान वगैरह है तो वो संतान का भी वो दोस्तों भरना पड़ता है, वो तो आगे की बात है, घोषणा पत्र में आएगी वो चीज़ें। अब देखिए दोस्तों अंत में चाहिए होगी शपथ पत्र और घोषणा पत्र। ये दोस्तों आपका जो वेरिफिकेशन होगा उस टाइम दोस्तों आपको वहीं से लेकर के भरना है। एक घोषणा पत्र होता है दोस्तों कि मेरे द्वारा दी गई जानकारियाँ पूर्णतः सत्य है, और ये शपथ पत्र दोस्तों एक तरह का स्टाम्प है, ठीक है। तो ये अंतिम डॉक्यूमेंट होते हैं। तो इतने डॉक्यूमेंट की आवश्यकता आपको पड़ेगी। एक बार मैं पुनः आपको बता देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों मैं छोटा-छोटा लिख देता हूँ ताकि आप स्क्रीनशॉट ले लेंगे। रीट का फार्म, फॉर्म, चलिए दोस्तों आपको मैं कॉपी में से दिखा देता हूँ। तो ये आप दोस्तों स्क्रीनशॉट लेना चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये ये बीएड वाला दोस्तों मैंने नीचे लिखा है, यहाँ पर लिख नहीं पाया था, छूट गया था बीच में। ये यहाँ बीएड वाला आता, यहाँ नीचे लिख दिया, अन्य कोई डिग्री है तो अन्य डिग्री। तो ये इतने सर्टिफिकेट आपको ज़रूरत पड़ेगी। आप ये सारे के सारे दोस्तों अपने तैयार रखना, चाहे आप बीएसटीसी हो चाहे बीएड हो। तो ये आवश्यक दस्तावेज है, ये मैंने आपको बता दिए हैं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और लाइक भी करना।